हेलो दोस्तों, मुझे पता है आप जियो से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके हो क्योंकि जियो का 3G और 4G net जो है वो काफ़ी बेकार चल रहा है फ़िलहाल। और 4G को गाइज़ मैंने बहुत बार कोशिश की है कि आपका जो इंटरनेट है वो सही चल सके। तो गाइज़ इसी से रिलेटेड मैं आज आपके लिए 5G beta codes के साथ APN setting लेकर आया हूँ जो कि मतलब आपके डिवाइस में चलेगी और साथ ही आपको उससे मिलने वाली है काफ़ी ज़्यादा स्पीड। तो guys welcome back to a new video. मेरा नाम है दीपक और स्वागत है आप सभी का deep tech यूट्यूब चैनल में। गाइज आपको इस चैनल पर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलेगी, तो अभी से deep tech यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। तो गाइज़ इस सेटिंग को करने के लिए आपको जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद SIM card and mobile data का आपको एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे चेक करना है कि आपका जो इंटरनेट है वो कौन से सिम में एक्टिव है और किस सिम में आप उसको करना चाहते हो सेटिंग को। तो और यहाँ पे गाइज सबसे मेन इंपॉर्टेंट आपको ये भी चेक कर लेना है आपका जो डाटा है वो कौन से सिम में है, तो उसको यहाँ से ट्रांसफ़र कर लेना है। अगर सिम टू में आप एक्टिव रखते हो तो सिम टू को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, अदरवाइज़ अगर सिम वन को यूज करते हो तो सिम वन यहाँ से सेलेक्ट करना है। तो इसी तरीके से कुछ बेसिक सेटिंग होती है, उसको करने के बाद फिर चलते हैं मेन सेटिंग की तरफ। तो जैसे सिम फर्स्ट में मैं ये सेटिंग करने वाला हूँ, तो उससे पहले गाइस जैसे डाटा रोमिंग है ये आपका हमेशा ऑन होना चाहिए। वाईफाई जो कॉलिंग है ये आप ऑन रखो या ऑफ रखो उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये जब भी काम करता है जब आप वाईफाई चलाते हो। और गाइज लास्ट आता है कैरियर नेटवर्क, जो कि आपका हमेशा ऑल पे सेट होना चाहिए। उसके बाद बस एक लास्ट पॉइंट होता है हमारा एक्सेस पॉइंट नेम। तो गाइज इसमें आपको एक डिफ़ॉल्ट पे सेटिंग मिलती है जो कि कंपनी की तरफ से दी जाती है, और प्लस के आइकन पे क्लिक करने के बाद एक आप अपनी तरफ से APN setting बना सकते हो। तो गाइज ये जो मैं आज आपको APN setting देने वाला हूँ, आपको शायद पता होगा कि 2021 में जियो की तरफ से 5G जो है लॉन्च हो जाएगा और 5G की अभी टेस्टिंग चल रही है, बीटा टेस्टिंग, तो उसको आप भी अपने डिवाइस में एक्टिव कर सकते हो। तो उसके लिए गाइज आपको करना क्या होगा, सबसे पहले नेम आएगा, तो नेम में आपको यहाँ पे लिखना है गाइज 8.7.6.5 और कैपिटल जी। तो ये आपको यहाँ पे लिखना है। लिखने के बाद ओके करना है। ओके करने के बाद APN आएगा, तो APN में गाइज आपको यहाँ पे लिखना है 8.7.6.5 जी नेट। तो गाइज ये आपको इसमें APN में लिखना है। अगर आपके पास जियो है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके पास और नेटवर्क है जैसे Vodafone, जियो, वो BSNL, Idea, Airtel, तो उसमें आप अपने APN के हिसाब से यहाँ पे APN लिख सकते हो। बाकी सेटिंग हर सिम के लिए सेम रहेगी। तो प्रॉक्सी पोर्ट आपका नो सेट रहेगा। यूजर नेम पे आते हैं तो यूजर नेम में गाइज यहाँ पे आपको लिखना है 5G beta space testing.
तो ये आपको इसमें लिखना है यूजर नेम में। ये लिखने के बाद गाइज नेक्स्ट आएगा पासवर्ड। सर्वर में आपको जियो का सर्वर देना है www.jio.com। तो ये आपको यहाँ पे लिखना है। लिखने के बाद एम एम एस सी आएगा, ये आपका नो सेट रहेगा। एम एम एस प्रॉक्सी भी आपका नो सेट रहेगा, एम एम एस भी आपका नो सेट रहेगा। M C C M N C आपका एरिया कोड है, इनसे बिल्कुल भी छेड़खानी ना करें। अगर आप इनसे छेड़खानी करते हो तो हो सकता है आपके इंटरनेट स्पीड जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाए, या फिर आपका APN setting सेव ना हो, या आपका इंटरनेट मतलब इससे बिल्कुल भी छेड़खानी नहीं करनी है, क्योंकि बहुत बार इंटरनेट जो होता है एमसीसी और एमएनसी के ऊपर ही डिपेंड होता है। तो इसको इससे आगे चलते हैं गाइस ऑथेंटिकेशन टाइप में। तो ऑथेंटिकेशन टाइप में आपको क्लिक करना है लास्ट वाले पे P A P O C H A P पे। इस पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट आएगा APN टाइप। तो APN टाइप में जिनका यहाँ पे डिफ़ॉल्ट लिखा हुआ है तो ठीक है, और जिनका नहीं लिखा है तो उनको लिख लेना है डिफ़ॉल्ट। ये लिखने के बाद गाइस नेक्स्ट आएगा APN प्रोटोकॉल। तो इसमें आपको क्लिक करना है लास्ट वाले पे I P V four slash I P V six पे, और APN रोमिंग प्रोटोकॉल में भी आपको I P V four slash I P V six पे क्लिक करना है। इसके बाद गाइस लास्ट आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट BRR सेटिंग, जो कि काफ़ी मतलब इंपॉर्टेंट होती है। यही सबसे पहले आपको अनस्पेसिफाइड पे टिक मिलेगा, उसको अनटिक कीजिएगा। अनटिक करने के बाद L T E, H S P A, H S P A P, H S P A, H S U P A, U M T S, E D G, G P R S, E H R P D. तो ये आपको यहाँ पे सेलेक्ट करने हैं। बहुत सी डिवाइस ऐसी है जिनमें एक से ज़्यादा सेलेक्ट नहीं होते हैं, तो वो एल टी ई को सेलेक्ट करके सेव कर सकते हैं। इसके बाद गाइज आपको आना है बैक। बैक आने के बाद आपको ये APN setting जो है सेव करनी है। सेव करने के बाद आपको APN setting यहाँ पे शो हो जाएगी, आप देख सकते हो यहाँ पे आ गई है। तो इसको एक्टिव करना है। एक्टिव के दौरान गाइज आपका जो इंटरनेट होता है वो चला जाता है, ये मैंने बहुत बार आपको बताया है, बट कुछ ही सेकंड बाद वापस भी आ जाता है। और जब तक आपका इंटरनेट और VoLTE स्टार्ट ना हो जाए तब तक आपको यहाँ से नहीं हिलना है। जैसे ही ये स्टार्ट हो जाए तो आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको अपने स्मार्टफोन को रिस्टार्ट या फिर रिबूट करना है। और रिबूट करने के बाद गाइस सबसे पहले आपको एक चीज़ चेक करनी है सेटिंग में आने के बाद कि आपका एक्सेस पॉइंट नेम जो आपने अभी बनाया है उसी पे अटैच है या फिर डिफ़ॉल्ट पे ऑटोमेटिक चला गया है। अगर वो डिफ़ॉल्ट पे चला जाता है रिबूट के बाद तो आपको तुरंत ही इसको एक्टिव करना है और इसके बाद कोई आपको रिस्टार्ट नहीं करना है। इसके बाद आप अपने इंटरनेट को अच्छे से चलाइए, आपको मैक्सिमम स्पीड मिलेगी जो आपने थंबनेल पे देखी थी। सो गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं दोबारा एक नई वीडियो के साथ, तब तक सी यू लेटर, बाय।